दोस्तों, क्या आप लोग भी अपने ब्राउज़र में YouTube studio beta को ओपन नहीं कर पा रहे हो? यानी कि जब भी आप लोग अपने ब्राउज़र में YouTube search करते हो या फिर youtube.com search करते हो तो सर्च करने के बाद थ्री डॉट के ऑप्शन पे जैसे ही आप लोग क्लिक करते होंगे तो वहाँ पे आप लोगों के सामने जो यूट्यूब का होम पेज होता है वो ब्राउज़र में ओपन हो जाता होगा, जैसा कि आप पीसी या लैपटॉप में देखते होंगे। तो उस तरीके से ओपन होने के बाद आप लोगों को जो है राइट साइड में आपके चैनल का लोगो मिलता है। तो जैसे ही आप चैनल के लोगो पर क्लिक करते हैं तो आप लोगों को youtube studio का एक ऑप्शन मिलता है। तो जैसे ही मतलब कि कई सारे लोग जो है उस YouTube studio वाले ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक कर रहे हैं तो YouTube application में चले जा रहे हैं डायरेक्टली। तो अगर आप लोगों को भी इस तरह की कोई भी दिक्कत आ रही है तो आज की इस वीडियो में आप लोगों को मैं बताने वाला हूं कि कैसे आप लोग अपने ब्राउज़र में YouTube studio beta को ओपन करोगे। तो ये वीडियो छोटा सा रहने वाला है, लेकिन आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक का पूरा जरूर देखिएगा। और हाँ दोस्तों, चैनल पर पहली बार आए हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को जरूर से ऑन कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्त, वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों सबसे पहले मैं Chrome browser को ओपन कर लेता हूं और जैसे ही आप अपने फ़ोन में Chrome browser को ओपन करेंगे तो यहाँ पे Chrome browser में जो गूगल का इंटरफेस होता है वो कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों मैं आप लोगों को दो तरीका बताने वाला हूं। तो जो सबसे पहला तरीका है उसको आप लोग समझ लीजिए और जो दूसरा तरीका है वो थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है तो उसको भी आप पूरा देख कर जाइएगा। तो यहाँ पर जो पहला तरीका है, सबसे पहले आपको करना क्या है, सिंपल सा आप लोगों को यहाँ पर गूगल का इंटरफेस ओपन कर लेना है अपने Chrome browser में और यहाँ पर गूगल में आप लोगों को टाइप कर देना है यूट्यूब डैशबोर्ड। यहाँ पे इस तरीके से आप लोगों को टाइप कर देना है यूट्यूब डैशबोर्ड और सर्च करने के बाद आप लोगों को यहाँ पे थ्री लाइन पे क्लिक करना है, यानी कि थ्री डॉट पे क्लिक करना है और यहाँ पे जो डेस्कटॉप साइट मोड है इसको इस तरीके से एनेबल कर देना है। तो जैसे ही आप इसको एनेबल करेंगे तो एनेबल करने के बाद आप लोगों के सामने मतलब सबसे ऊपर में जो फर्स्ट लिंक आता है ना, जो यहाँ पे लिखा हुआ है यूट्यूब, तो इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ यूट्यूब जो YT Studio application होता है कुछ इस तरीके का शो होने लगता है। तो यहाँ पे सिंपली आपको करना क्या है, यहाँ पे थ्री लाइन पे क्लिक करना है, यानी कि थ्री डॉट पे क्लिक करना है और अगर आपका डेस्कटॉप साइट मोड एनेबल है तो इसको सबसे पहले डिसेबल करेंगे और इसको डिसेबल करने के बाद आप लोगों को फिर से थ्री डॉट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे यहाँ पे फिर से थ्री डॉट के ऑप्शन पे क्लिक करना है और डेस्कटॉप साइट मोड को एनेबल कर देना है इस तरीके से। तो जैसे ही आप इसको एनेबल करेंगे तो आपके चैनल का जो डेस्कटॉप मोड होता है, यानी कि जो चैनल का डैशबोर्ड होता है, वो आपके Chrome browser में कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों ये तो रहा पहला तरीका। अब जो दूसरा तरीका है इसको भी आप थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा। तो दोस्तों अब मैं सबसे पहले इसको मैं डिलीट कर लेता हूँ इस पेज को। अब दोस्तों मैं Chrome browser open कर लेता हूँ। अब दोस्तों सिंपली आपको करना क्या है, आपको अपने गूगल में टाइप करना है यूट्यूब सर्च कर देना है या फिर यूट्यूब डॉट कॉम। तो चलिए मैं यहाँ पर यूट्यूब डॉट कॉम सर्च कर लेता हूँ। तो जैसे ही आप यूट्यूब डॉट कॉम सर्च करेंगे तो सर्च करने के बाद आप लोगों को यहाँ पे थ्री लाइन पे क्लिक करना है और यहाँ पे जो डेस्कटॉप साइट मोड है इसको इस तरीके से एनेबल कर देना है। तो जैसे ही आप इसको एनेबल करेंगे तो यहाँ पर भी ये जो पहला लिंक आता है ना, इस पर आपको क्लिक नहीं करना है।
इस पर क्लिक नहीं करना है। इस पर अगर आप क्लिक करोगे तो आपके फ़ोन में यूट्यूब एप्लीकेशन ही ओपन हो जाएगा। जैसा कि मैं यहाँ पे क्लिक करके आपको दिखा भी देता हूँ। तो जैसे ही मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो मेरा जो यूट्यूब एप्लीकेशन है वो ओपन हो जा रहा है। तो आपको सिंपली यहाँ पे एक बार बैक कर लेना है। अब आपको कहाँ पर क्लिक करना है वो आप जान लीजिए। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं, कई बार ऐसा होता है कि इस पर क्लिक करने के बाद आप लोगों के ब्राउज़र में यूट्यूब जो जैसा कि पीसी या लैपटॉप में ओपन होता है ना, उस तरीके से यूट्यूब का जो इंटरफेस होता है वो ओपन हो जाता है, मतलब कि वीडियोस वगैरह आने लगती हैं, तो कुछ उस तरीके से ओपन हो जाता है। तो आप वहाँ पर लोगों पर क्लिक करके जो क्रिएटर स्टूडियो का जो ऑप्शन आता है उस पर क्लिक करके आप सिंपली ओपन कर सकते हो। लेकिन अगर आपको यहाँ पे क्लिक करने पर यूट्यूब एप्लीकेशन ओपन हो जा रहा है तो सिंपली आपको करना क्या है, यहाँ पे नीचे की तरफ कई सारे ऑप्शन आ जाते हैं। तो सिंपली आपको करना क्या है, यहाँ पे जो YouTube studio का एक ऑप्शन आ रहा है इस पे आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप इस पे क्लिक करोगे तो आपके जो चैनल का डैशबोर्ड रहेगा वो आपके सामने कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। तो जैसा कि आप देख ही सकते हो, यहाँ पे आपके सामने ही मैं कर रहा हूँ। तो सिंपली मैंने YouTube studio वाले ऑप्शन पे क्लिक किया और मेरे चैनल का होम पेज यहाँ पे आ चुका है। तो अगर आप इस पर भी क्लिक करते हो नहीं ओपन होता है तो सिंपली आपको करना क्या है, यहाँ पे साइन इन का एक बटन होता है, यानी कि साइन इन का एक लिंक होता है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो यूट्यूब एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा आपका। लेकिन यहाँ पे नीचे की तरफ आपसे ये पूछेगा कि इसको आप कौन से ब्राउज़र में ओपन करना चाहते हो, तो सिंपली आपको Chrome browser पे इस तरीके से क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप Chrome browser पे क्लिक करोगे तो Chrome browser पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे थ्री लाइन पे क्लिक करना है और यहाँ पे सॉरी दोस्तों थ्री लाइन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे डेस्कटॉप साइड मोड को एनेबल कर देना है इस तरीके से। तो जैसे ही इसको आप एनेबल करोगे थ्री डॉट पे क्लिक करके डेस्कटॉप साइड मोड में, तो आपके चैनल का जो होम पेज रहता है ना वो इस तरीके से ओपन हो जाएगा। तो आपको सिंपली करना क्या है, यहाँ पे ज़्यादा कन्फ्यूज़ नहीं होना है। यहाँ पे सिंपली मैं यहाँ पे जूम करता हूँ। यहाँ पे जूम करने के बाद ये जो आपके चैनल का लोगो दिख रहा है ना, इस चैनल वाले लोगो पे आपको सिंपली क्लिक करना है और यहाँ पे YouTube studio का एक बटन आता होगा, यहाँ पे ये वाला YouTube studio वाला जो बटन है इस पे सिंपली आपको क्लिक कर देना है। और एक क्लिक करते ही आप लोगों के ब्राउज़र में जो YouTube studio का जो होम पेज होगा वो आप लोगों के ब्राउज़र में इस तरीके से ओपन हो जाएगा। तो सिंपली इस तरीके से आप लोग जो है अपने ब्राउज़र में YouTube studio beta open कर सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अगर कोई भी दिक्कत आती है तो मुझे कमेंट कर लेना या फिर मेरे Instagram पे मुझे मैसेज कर देना, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर से दूंगा। और इस वीडियो को एक लाइक कर देना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कर देना। तो चलिए दोस्त, आज की इस वीडियो में बस इतना ही।